Hey guys, welcome to all. कैसे हैं आप लोग? क्या आप तक मेरी आवाज़ आ रही है? चलो भाई, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, जो कि है हमारी SSC GD क्लास। तो गाइस प्लीज़ अगर सेशन अच्छा लगे तो क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। ये क्लास डेली शाम को सात बजे wifistudy स्टूडियोज़ पे होती है, ठीक है। लेट मी चेक कि हम लाइव हो चुके हैं या चलेगा भाई। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और तो कल से मेरा नया बैच आ रहा है अनअकैडमी पे, जो कि हमारा है प्लस पर। इस बैच में मैं कंप्लीट SSC CGL का एडवांस मैथ्स करवाऊंगा। तो अभी मैं जो कल से स्टार्ट कर रहा हूँ वो स्टार्ट हो रहा है अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री। तो स्टार्ट उस बैच को लेने के लिए आपको क्या करना है, अनअकैडमी लर्नर्स ऐप पे जाएंगे, उसे डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद आपको प्लस पे जाना है। प्लस पे जाने के बाद वो कहेगा गेट सब्सक्रिप्शन पे जब जाएंगे तो कहेगा एक साल का या दो साल का। यदि आप एक साल का लेते हैं तो वो पड़ेगा सिक्सटी फाइव हंड्रेड का, दो साल का लेते हैं तो सेवेंटी एट हंड्रेड का। रेफरल कोड लगाओगे naman टेन, ठीक है, रेफरल कोड लगाओगे naman टेन तो आपको टेन परसेंट का ऑफ मिल जाएगा और जितने भी क्लासेज हैं वो सारे क्लासेज आप देख सकते हैं, ठीक है मेरे दोस्त। अच्छा, साथ साथ और क्या चीज़ है आपको, आपको बेस्ट पार्ट क्या है, आप अगर आप SSC के सब्सक्रिप्शन से जुड़ते हैं तो अगर प्लस से जुड़ते हैं तो आपको बेस्ट पार्ट क्या रहेगा, आपको बेस्ट पार्ट ये रहेगा कि लाइव क्लासेस होंगी, वीकली टेस्ट होगा, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज होंगे, अनलिमिटेड एक्सेस होंगे, एक्सपर्ट की गाइडेंस मिलती है, टेस्ट एनालिसिस होता है, पर्सनल गाइडेंस, स्टडी प्लानर और स्टडी मटेरियल, ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड होती हैं, ठीक है। और आप लोग रेफरल कोड naman टेन लगा सकते हैं। बाकी हर संडे कॉम्बैट होता है, तो अगर आप कॉम्बैट में टॉप थ्री रैंकर्स में आते हैं तो आपको SSC का सब्सक्रिप्शन फ्री दिया जाता है। उसके बाद seventy five percent, fifty percent, twenty five percent और ट्वेंटी परसेंट स्कॉलरशिप मिलती है आपको। एक अनअकैडमी पे जो सब्सक्रिप्शन पे स्टूडेंट है, सॉरी, उनके लिए बेस्ट फीचर क्या है, रेज हैंड का। रेज हैंड में क्या होता है, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप रेज हैंड कर लो, आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी वो एजुकेटर के पास पहुंचेगी और एजुकेटर से आप ऑन कॉल अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस कर सकते हो, ठीक है। तो चलेगा, आते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, इसको पढ़ेगा, इसका आंसर बताएगा, इसका आंसर क्या आएगा।
कह रहे थे एवरेज मार्क्स है 54 स्टूडेंट is 46, if found that 36 को 63 लिख लिया गया है तो करेक्ट एवरेज मार्क्स क्या होंगे ये बताना है। काफ़ी आसान क्वेश्चन है, हमने एवरेज में काफ़ी इस, इस टाइप के क्वेश्चन देखे हैं। चलो देखो बेटा क्या हो गया, 54 एवरेज था, ठीक है। मैंने क्या करा, 54 स्टूडेंट का एवरेज 46 था, मैंने 36 की जगह 36 पढ़ना था, मैंने कितना पढ़ लिया, 63 पढ़ लिया। 36 पढ़ना था, मैंने पढ़ कितना लिया, 63 पढ़ लिया। जब मैंने 36 की जगह मैंने 63 पढ़ लिया तो यानी कितने का डिफरेंस है, 27 का डिफरेंस है। 27 कम होगा क्योंकि मैंने जो कम लेना था मैंने ज़्यादा ले लिया। कितने पर, कितने नंबर थे, 54 नंबर है, तो यानी कितने, एक की वैल्यू कितनी होगी, 1.2, यानी 0.5। तो यानी जो भी एवरेज होगा उसको 0.5 कम कर दूंगा तो 46 था, 46 में से 0.5 कम करूंगा तो कितना बचेगा, 45.5 आंसर हो जाएगा। इजी है, क्लियर है भाई। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट ये बताइएगा, एबीसी इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसकी साइड 6 सेंटीमीटर है, तो एरिया बताना है शेडेड रीजन का एरिया कितना आएगा। चलो भाई, एबीसीडी इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या है मेरे पास, साइड 6 सेंटीमीटर है, एरिया बताना है, एरिया शेडेड रीजन का कितना आएगा बताओ। देखो अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो साइड है वो 6 है तो कितना होगा, 9√3 होगा, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ आप मुझे, सॉरी, अब एक चीज़ और बताइएगा मेरे को कि भाई मेरे कि साइड 6 है तो इस ये कितना होगा, ये तीनों मिला के कितने होंगे, 180 डिग्री।
तो 180 डिग्री होंगे, तो टोटल कितना होता है 360 डिग्री होगा, क्योंकि जो ट्रायंगल है उसकी साइड कितनी होंगी, तीन साइड है, तीन एंगल है, तीन एंगल का सम 180 डिग्री होता है, तो 360 में से कितना होगा 180 डिग्री होता है। पाई आर स्क्वायर, तो पाई की वैल्यू 22/7, रेडियस कितना है, रेडियस है 3, ठीक है ना। तो ये वन बाई टू, ये इलेवन, तो इलेवन थ्री thirty three, thirty three into three कितना हो जाएगा मेरे पास, इसको ले सकता हूँ नाइन इंटू में इलेवन बाई सेवन। देखो क्या फ़ायदा हुआ लिखने से, दोनों में से नाइन कॉमन लूँगा, ठीक है ना, दोनों में से क्या करूँगा, दोनों में से नाइन कॉमन लूँगा। अब मुझे पता है रूट थ्री की वैल्यू कितनी होती है, वन पॉइंट सेवन थ्री होती है। इलेवन को सेवन से डिवाइड कराऊंगा तो सेवन वन सेवन और फोर कैरी होगा तो कितना टाइम जाएगा, सेवन फाइव थर्टी फाइव, अगेन थर्टी फाइव और सेवन कितना टाइम जाएगा बेटा, नाइन टाइम्स, ठीक है ना। तो इन दोनों का डिफरेंस जो होगा वो मेरा आंसर हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाई नाइन, ठीक है। सेवन आएगा तो सेवन लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। कोई डाउट किसी को, किसी को डाउट है? आगे बढ़ सकता हूँ, ठीक है ना। आर स्क्वायर बाई थ्री नहीं कर सकते, आर स्क्वायर बाई थ्री कैसे कर देंगे, नहीं नहीं नहीं, आर स्क्वायर बाई थ्री नहीं कर सकते। इस पूरे का एरिया निकालेंगे, इस वाले पार्ट का एरिया निकालेंगे और पूरे में से इस वाले पार्ट का एरिया माइनस कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट, ए और भी कुछ पैसा लगाते हैं, फाइव टू एट के रेशियो में लगाते हैं, ठीक है। कह रहा है नौ महीने बाद सी बिजनेस को ज्वाइन करता है, उतना ही पैसा लगाता है जितना बी ने लगाया था, और एक साल के बाद उनका रेशियो बताना है, एक साल के बाद उनका रेशियो क्या हो बताएगा। ए बी सी किस रेशियो में पैसा लगाते हैं, फाइव और एट के रेशियो में पैसा लगाते हैं। नाइन नाइन मंथ्स बाद सी आता है, उतना ही पैसा लगाता है जितना बी लगाता है, यानी सी भी एट लगाता है। नौ महीने बाद आता है तो सी ने पैसा तीन महीने के लिए लगाया होगा और ए और बी ने जो पैसा लगाया होगा वो बारह बारह महीने के लिए लगाया होगा, ठीक है। तो फोर टू ज़ा एट, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ट्वेल्व, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, तो five is to eight is to two, option number C answer आ जाएगा। इजी है। A plus B plus C zero अगर होगा तो A square upon B C, B square upon A C, C square upon A B की वैल्यू बतानी कितनी आएगी, बताओ बेटा। काफी जाना पहचाना क्वेश्चन है ये।
काफ़ी जाना पहचाना क्वेश्चन है, बताओ भाई। टी असम राइफल्स, थोड़ी सी गलती कर दी आपने। देखो एलसीएम लोगे तो एलसीएम कितना होगा बेटा इसका, ए बी सी होगा और ये A cube plus B cube plus C cube ये हो जाएगा। अच्छा A cube plus B cube plus C cube, अगर यदि A plus B plus C zero है तो A cube plus B cube plus C cube कितना होता है, ये thrice of A B C होता है। तो इसको लिख सकता हूँ मैं कितना, thrice of A B C upon में ए बी सी, ठीक है, तो थ्री आंसर आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है ना? नाटक क्यों है भाई? कह रहा अमित ने नाइन्टी वन किलोमीटर ग्यारह घंटे में ट्रैवल करा, यदि वो पाँच किलोमीटर पर आगे स्पीड से जाए और बचा हुआ नाइन किलोमीटर पर आगे स्पीड से जाए तो उसने बाइसिकल से कितना डिस्टेंस ट्रैवल करा, बताइएगा। एटी वन। चलो आ, उसने कुछ डिस्टेंस पैदल ट्रैवल करा, बाकी बच्चों को बाइसिकल से करा, ठीक है ना। ये फाइव की स्पीड से करा, ये नाइन की स्पीड से करा, ओवरऑल कितना स्पीड से करा, नाइन्टी वन इलेवन घंटे में करा, ग्यारह घंटे में करा। तो मैं सबको इलेवन से मल्टीप्लाई कर दूं, ठीक है ना। तो कितना हो जाएगा 55, ये कितना हो जाएगा 99, और ये कितना हो जाएगा 91 हो जाएगा, ठीक है। तो इन दोनों का डिफरेंस 8, 91 और 55 कितना हो जाएगा बेटा 36। तो ये, ये काहे का आया है, ये आया है मेरे पास किसका रेशियो आया है, ये आया है मेरे पास टाइम का रेशियो। अब समझना, एलिगेशन से करा बिल्कुल। यहाँ तक कोई डाउट किसी को, यहाँ तक कोई डाउट किसी को? अब देखो टोटल कितना है, 4 और 1 5, 5 की वैल्यू कितनी है 11 घंटे, तो एक की वैल्यू कितनी होगी 11/4। उसने पूछा है कि बाइसिकल से कितना करेगा, तो बाइसिकल से कितना करेगा, बाइसिकल से कितना टाइम लगेगा बेटा, 4 से मल्टीप्लाई मैं कर दूंगा, क्योंकि एक की वैल्यू 11/4 है तो 4 की वैल्यू कितनी होगी, एक मिनट रुकना, गलती कर रहे हैं क्या, 91/11 स्पीड टाइम, टाइम का रेशियो कितना है, ओह सॉरी 8 है, ये गलती कर दी थी ये तो, 8 और 36, 4 2 ज़ा 8, 4 9 ज़ा 36, माफ़ी चाहूँगा ये गलती हो गई थी। तो टोटल में कितना है, 9 और 2 11, 11 की वैल्यू 11 है तो एक की वैल्यू 1 हो जाएगी, तो यहीं पे, यहाँ पे 2 घंटे लगे और यहाँ पे 9 घंटे लगे। क्वेश्चन में पूछ रहा है कि उसने बाइसिकल से कितना करा, तो बाइसिकल से कितना डिस्टेंस ट्रैवल करा होगा, डिस्टेंस कितना था, स्पीड इनटू टाइम। 81 कैसे आ रहा है, 2 और 9 है, ठीक है, क्या हो गया दिक्कत, स्पीड टाइम तो distance, okay okay okay, bicycle की स्पीड 9 है ना, हम बाइसिकल की स्पीड 99 ले रहे थे, ये गलती कर रहे थे, तो 9 इंटू में 9, 81 आंसर आ जाएगा, ठीक है, 81 is the right answer. Next.
यूनिट डिजिट बतानी है। जब भी तीन डिजिट हो तो आप क्या करोगे, लास्ट की दो डिजिट को फोर से डिवाइड कर लो, तो रिमाइंडर कितना आएगा, थ्री आएगा। यानी टू की पावर थ्री कितना होता है, एट। बताना, तीन साल का तीन परसेंट पे सिंपल इंटरेस्ट कितना दे रखा है, तीन सिक्सटी दे रखा है, और कंपाउंड इंटरेस्ट उसी सम पे देंगे इक्वल टाइम के लिए इक्वल रेट के लिए, तो मुझे बताना है कंपाउंड इंटरेस्ट कितना आएगा, बताइएगा। देखो तीन परसेंट है सालाना, तो तीन परसेंट कंपाउंड इंटरेस्ट में कितना बनता है बेटा, nine point two seven two seven बनता है, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ नौ परसेंट की वैल्यू कितनी है, तीन सौ साठ है। तो यहाँ पर अगर मैं आपसे कहूँ कि तीन सौ साठ थोड़ा सा ज़्यादा आंसर होगा, यूनिट डिजिट जिंदाबाद, बिल्कुल तीन सौ साठ से थोड़ा सा आंसर ज़्यादा होगा, तीन सौ साठ तो नहीं होगा ना, तीन सौ अस्सी बहुत बड़ा है। तो अब ये दोनों ऑप्शन पास है, इन दोनों में से एक हो सकता है। तो एक परसेंट की दो नौ परसेंट की वैल्यू तो तीन सौ साठ आई गई है, ठीक है ना। नौ परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई है, तीन सौ साठ तो आई गई है, ठीक है। नौ परसेंट की वैल्यू अगर तीन सौ साठ आ गई है, अब आपसे पूछा है point two seven point two seven percent की वैल्यू, एक परसेंट की वैल्यू कितनी होगी बेटा, three point thirty thirty six होगा, दस परसेंट, तो एक परसेंट की वैल्यू थ्री पॉइंट सिक्स होगी। हाँ भाई, एक परसेंट की वैल्यू थ्री पॉइंट सिक्स होगी, तो आधे परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, पॉइंट फाइव की वैल्यू वन पॉइंट एट होगी। ये हो जाएगा क्वेश्चन, बताओ जल्दी से। थ्री सेवेंटी पॉइंट नाइन, सही बताओ। हाँ भाई, कोई डाउट है किसी को? हम्म तो या तो एक काम करो, एक परसेंट की वैल्यू निकाल के ना, तो नाइन पॉइंट टू सेवन इसकी वैल्यू पता है, तो नाइन पॉइंट एक परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, nine point two seven two seven, इसकी वैल्यू निकाल दो तो कितना आएगा, three seventy point nine zero eight, ठीक है, क्लियर। हम्म चलो नेक्स्ट, चलो एबीसी एक ट्रायंगल है, डी पॉइंट है एबी पर और ई पॉइंट है एसी पर। कह रहा है डी पैरेलल है बीसी के, कह रहा है एरिया ऑफ एबीसी, एबीसी का जो एरिया है वो कितने टाइम्स है, थ्री टाइम्स है एडीई के। तो एडीई का एरिया ए एक है तो एबीसी का एरिया कितना होगा, टू, इसका एरिया टू होगा, ठीक है ना। तो मुझसे पूछा है एडी और डीबी का रेशियो बताओ। बेटा अगर इसकी वैल्यू एक है तो यहाँ पर वन होगा, इस पूरे की वैल्यू टू है तो ये कितना होगा, रूट टू होगा, सिमिलरिटी। अच्छा ये वाला पार्ट कितना होगा, सॉरी इस पूरे की वैल्यू कितनी है, थ्री है, तो ये कितना होगा, रूट थ्री होगा, इस पूरे का थ्री है ना तो ये थ्री होगा। तो ये वाला पार्ट कितना होगा, ये वाला पार्ट होगा मेरे पास रूट थ्री माइनस वन। तो आंसर कितना जाएगा, ए डी अपॉन में D B, one upon one is to root three minus one. Clear है। नेक्स्ट दोबारा बताना ये वाला, दोबारा देख लो। देखो नौ परसेंट की वैल्यू तीन सौ चालीस है तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी होगी बेटा, चालीस होगी ना। तो एक परसेंट की वैल्यू चालीस है तो आधे परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, आधे परसेंट की वैल्यू बीस होगी। आपको पॉइंट टू सेवन की वैल्यू बतानी है, मैं आपसे कहूँ पॉइंट टू फाइव की वैल्यू कितनी होगी, इसका और आधा करूँ तो दस होगी। तो मुझे पॉइंट टू सेवन की वैल्यू बतानी है तो ऑब्वियसली बात है दस से थोड़ी सी ज़्यादा होगी, तो तीन सौ साठ तो होगा ही होगा, क्योंकि मुझे बतानी है nine point two seven two seven की वैल्यू, तो नाइन परसेंट की वैल्यू तो ये है ही, पॉइंट टू फाइव की वैल्यू टेन है तो टू सेवन की वैल्यू टेन से ज़्यादा होगी, तो तीन सौ थ्री सिक्सटी नाइन वाला तो आंसर हो नहीं सकता, तो तीन सौ सत्तर पॉइंट नाइन जीरो एट। अगर ऐसे नहीं करना तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, चालीस आ जाएगी। नाइन पॉइंट टू सेवन की वैल्यू निकालनी है तो नाइन पॉइंट टू सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया।
बताइएगा। क्या ए और बी किसी काम को पंद्रह दिन में करते हैं, बी प्लस सी उसी काम को बीस दिन में करते हैं, और A plus B plus C उसी काम को बारह दिन में करते हैं। तो एलसीएम सिक्सटी हो गया, फिफ्टीन फोर था, ट्वेंटी थ्री था और ट्वेल्व फाइव था। तो ए बी सी की एफिशिएंसी कितनी है, फाइव है। ए और बी की कितनी है, फोर है, तो सी की वन है। अच्छा, ए और बी की फोर है, सी की वन है, तो बी की टू होगी, बी की टू होगी तो ए की कितनी हो जाएगी, ए की टू हो जाएगी। ए और सी उस काम को कितने में करते होंगे, तो ए की टू है, सी की वन है, तो सिक्सटी डिवाइड बाई थ्री यानी ट्वेंटी डेज लगेंगे। ठीक है, गुड इवनिंग आदित्य। नेक्स्ट बताना।
नेक्स्ट समझ में आ गया? चलो इनकम और एक्सपेंडिचर ग्राफ दे रखा है, तो इनकम और एक्सपेंडिचर क्या होता है? इनकम और एक्सपेंडिचर जो होता है बेटा वो होता है मेरे पास, अच्छा क्वेश्चन अभी दे रहा हूँ, ग्राफ पढ़ लेते हैं पहले। इनकम और एक्सपेंडिचर क्या होता है? Income is always selling price और expenditure is always cost price. देखो जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं वो कभी ये नहीं बोलती कि हमारी हमने हमारा कॉस्ट प्राइस क्या था, हमारा सेलिंग प्राइस क्या था, ठीक है ना। वो ये बोले कि भैया पचास रुपए के भाव में खरीदा क्या रिलायंस है, पचास रुपए का जियो लगाया हमें कनेक्शन से सौ रुपये मिले, नहीं बोलती ना। वो बोलता है पूरा सालाना खर्चा कितना हुआ, कमाई कितनी हुई। तो income is all about selling price, expenditure मतलब खर्चा। तो प्रॉफिट परसेंट कैसे निकलता है? S P minus C P upon में सी पी इंटू में हंड्रेड। तो जैसे हम निकालते हैं सिंपल वैसे ही है, आपको अगर थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो income is selling price, expenditure is cost price, बस ये दिमाग में रखना, चीज़ें ईजी हो जाएंगी। चलो मैं जो ग्राफ में दिक्कत है मैं बता दूंगा। कह रहा है if the income of company A in 2011 was 29 lakh, ए की इनकम 2011 में कितनी थी? 29 लाख थी। तो एक्सपेंडिचर बताओ कंपनी ए का उसी साल में। अच्छा कंपनी यहाँ पे प्रॉफिट परसेंट दे रखा है, तो देखो जो बीच में वाला पार्ट है ना उसको जैसे 30 और 40 तो 35% हो जाएगा। तो ये जो दे रखा है, अच्छा ये दिक्कत है, एक मिनट रुकना मैं इसको देख लूँ। हाँ बेटा डाउट लूँगा, एक मिनट एक मिनट मैं बताता हूँ ग्यारह बारह में से कौन सा है, एक मिनट दो बस, कुछ मिसिंग है यहाँ पे मैं देख लेता हूँ। ये वाला ना जो ब्लैक वाला है वो 2012 का है और जो वाइट वाला है वो 2011 का है। लिखा नहीं था यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे नहीं दे रखा, ठीक है। चलो देखो कंपनी ए का 2011 में प्रॉफिट कितना था? 45% था। अगर कंपनी ए की जो इनकम है 2011 में वो कितनी है? 29 लाख है। तो अगर 100% मेरा कॉस्ट प्राइस होगा, एक्सपेंडिचर होगा, 45% प्रॉफिट होगा, तो आ, इनकम कितनी होगी? 145%। इनकम 145% दे रखी है, कितनी दे रखी है? 29 लाख। तो मुझे 100 की वैल्यू बतानी है, 100 की वैल्यू कितनी होगी, कितना आ जाएगा बेटा? बीस आंसर आ जाएगा।
बताओ। ठीक है, नेक्स्ट चलो ये बताओ भाई, 2012 में एक्सपेंडिचर कंपनी सी का 30 लाख था, तो कंपनी सी की इनकम कितनी होगी उस साल में? कोई डाउट है? 42 लाख क्लियर है? देखो कंपनी सी की एक्सपेंडिचर, कंपनी सी का जो एक्सपेंडिचर है 2012 में, ये 2012 था, कितना था बेटा? तीस लाख था। एक्सपेंडिचर कितना था? 30 लाख। अच्छा इनकम कितनी है? इनकम है, प्रॉफिट है सॉरी चालीस परसेंट, तो इसका चालीस परसेंट कितना होगा? बारह, तो तीस प्लस बारह कितना हो जाएगा? Forty two lakh. Forty two lakh कहाँ पे होगा? ऑप्शन नंबर ए में। नेक्स्ट।
बताओ भाई। ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन, बिल्कुल। कह रहा है एक्सपेंडिचर सी और डी का इक्वल हो जाए तो इनकम कितनी हो जाएगी। अगर एक्सपेंडिचर मैंने हंड्रेड हंड्रेड मान लिया तो कंपनी सी का 2012 में कितना हो जाएगा, 140 एक्सपेंडिचर सॉरी इनकम, और इसका कितना हो जाएगा बेटा डी का, ये हो जाएगा 145। तो रेशियो निकाल देंगे, सिंपल है, ये आएगा 140 145, हाँ या ना, 140 एंड 145 ही होगा, बिल्कुल होगा। अट्ठाईस उनतीस मेरा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट, किसी भी आर्टिकल का मार्क प्राइस 60% हायर है कॉस्ट प्राइस से, अगर उसको 28% का प्रॉफिट हो रहा है तो डिस्काउंट कितने का मिलेगा ये बताना है। सीपी, एसपी और एमपी बताओ। सीपी 100 है तो मार्क प्राइस 60% ज़्यादा है, ये 160, 28% का प्रॉफिट आ रहा है तो यानी 128 में बेचा होगा, तो एक सौ साठ रुपये एमआरपी थी, 28% में बेच दिया, यानी कितने का ज़्यादा होगा, 32 का ज़्यादा होगा, कितने पे, 160 पे, इंटू में 100, 20% आंसर आ जाएगा। ठीक है। नेक्स्ट, पी और क्यू का जो रेशियो है वो कितना है, सेवन इस टू फोर है। ठीक है, बाईस लीटर मिक्सचर निकाल दिया है, तो जब बाईस लीटर मिक्सचर निकाल दिया है तो क्यू को भर दिया है, पंद्रह लीटर मिक्सचर में हमने और डाल दिया क्यू का, तो रेशियो फोर इस टू थ्री हो गया। तो देखो आपने निकाला है बाईस लीटर निकाला है, तो ऑब्वियसली बात है पी और क्यू का रेशियो सेवन इस टू फोर ही होगा। तो बाईस लीटर निकालने के बाद आपने क्यू डाल दिया है पंद्रह लीटर, तो इसको फोर से मल्टीप्लाई कर दूँ, इसको सेवन से, क्योंकि पी तो सेम रहेगा ना, तो कितना जाएगा ट्वेंटी एट और सिक्सटीन, ये ट्वेंटी एट और ये ट्वेंटी वन। ठीक है, तो अट्ठाईस और सोलह यहाँ तक कोई डाउट किसी को? 28 और 16 कितना हो गया, 44 हो गया। अच्छा 22 लीटर निकाला है ना, हाँ ठीक है चलो। अच्छा यहाँ पे 16 से कितना हो गया, 21 हो गया, 16 से 21 हो गया तो 5 डाला और एक्चुअल में कितना डाला, 15 डाला, तो एक की वैल्यू कितनी होगी बेटा, एक की वैल्यू 3 होगी। कह रहा है पी में इनिशियली कितना होगा, एक की वैल्यू 3 होगी तो 28 प्लस 16 कितना हो गया, 44 हो गया। तो 44 इंटू थ्री करूंगा तो कितना हो जाएगा, फोर या ट्वेल्व, फोर या ट्वेल्व, थर्टीन, एक सौ बत्तीस। एक सौ बत्तीस ये कब था, जब 22 लीटर निकाल दिया था, अब 22 लीटर और डाला था, इनिशियली पूछ रहा है तो कितना हो जाएगा, 154। तो 154 को 28 और 16 के रेशियो में डिवाइड कर दूंगा। बताओ कोई डाउट? तो P की वैल्यू पूछ रहा है तो P की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से 98 लीटर। मैंने क्या करा, 28 और 16, 28 और दो सोलह चौवालीस, चौवालीस की वैल्यू कितनी है बेटा, 154, तो एक की वैल्यू कितनी होगी, 3.5 होगी, एक की वैल्यू 3.5 तो 28 के लिए 28 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो 98 लीटर आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट, चलो हाँ बेटा आसान क्वेश्चन है। चलो आज के लिए इतना रखते हैं, ठीक है, कल मिलेंगे अब सेम टाइम पे। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करेगा, और अगर आपको लगता है इस वीडियो में कोई ऐसी चीज़ जो आपको भावनिक, भावनिक चीज़ों को आहत हुई है तो आप रिपोर्ट कर सकते हैं और आप प्राइज़ जीत सकते हैं, ठीक है। Thank you so much, like and share करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा। मिलते हैं कल, till then bye bye, take care, जय हिंद।